मोटे हायब्रिड धान की टॉप पाँच वैरायटी। भारत देश में सबसे ज्यादा लगाई जाने वाली हायब्रिड धान की पाँच किस्म नंबर एक पर आती है बायर कंपनी की अराइज चौसठ चौवालीस गोल्ड। यह हायब्रिड धान की वैरायटी भारत में सबसे अधिक बिकने वाली वैरायटी है। यह हायब्रिड धान की वैरायटी 135 से 140 दिन में पककर तैयार हो जाती है। यह बीएलबी रोग के प्रति प्रतिरोधी वैरायटी है। इस वैरायटी के पौधों की ऊंचाई 75 से 80 सेंटीमीटर होती है। इस वैरायटी के प्रत्येक पौधे में कल्लों की संख्या 12 से 15 होती है। यह बैक्टीरियल लीफ ब्लाइट के प्रतिरोधी है। इसमें मेन भी सूखे की सहन करने की क्षमता बहुत अधिक है। हाइब्रिड अराइज चौसठ चौवालीस यह हाइब्रिड धान की एक उन्नत किस्म है। हाइब्रिड अराइज चौसठ चौवालीस धान 135 से 140 दिन में पककर तैयार हो जाती है। इनब्रीड धान के मुकाबले इससे 30 प्रतिशत ज्यादा पैदावार मिलती है। अगर किसान भाई हाइब्रिड अराइज चौसठ चौवालीस धान की खेती करते हैं तो बम्पर पैदावार मिलेगी। खास बात यह है कि इसमें सूखा का सहन करने की क्षमता अधिक है। यह वैरायटी सूखे के प्रति सहनशील वैरायटी है। यह वैरायटी विपरीत परिस्थितियों में भी खड़ी रहती है और इसका दाना मोटा और लंबा होता है। खाने में भी स्वादिष्ट होती है। यह वैरायटी 30 से 35 कुंटल प्रति एकड़ उत्पादन देती है। एक एकड़ खेत के लिए नर्सरी के लिए 5 से 6 किलोग्राम बीज की आवश्यकता होती है। नंबर दो पर आती है पीएचबी इकहत्तर। यह पायनियर सीड्स कंपनी की वैरायटी है। यह हाइब्रिड धान की वैरायटी 130 से 135 दिन में पककर तैयार हो जाती है। यह वैरायटी 60 से 80 कुंटल प्रति हेक्टेयर के मध्य पैदावार होती है। इसके पौधों की ऊंचाई 80 से 82 सेंटीमीटर होती है। इसकी बाली लंबी और दाना महीन पतला और लंबा होता है। खाने में इसका चावल स्वादिष्ट होता है। यह सूखे के प्रति सहनशील वैरायटी है। यह मध्यम सिंचाई में भी एक अच्छा उत्पादन देने वाली वैरायटी है। यह वैरायटी में झोंका रोग, ब्लास्ट और खैरा रोग अधिक आने का चांस रहता है। नंबर तीन पर आती है कावेरी चार सौ अड़सठ। यह कावेरी सीड्स कंपनी की हाइब्रिड धान की वैरायटी है। यह हाइब्रिड धान की वैरायटी 115 से 120 दिन में पककर तैयार हो जाती है। इसका दाना काफी मजबूत और वजनदार होता है। यह कावेरी चार सौ अड़सठ हाइब्रिड धान की वैरायटी 30 से 32 कुंतल प्रति एकड़ पैदावार देने की क्षमता रखती है। इसका दाना मोटा होने के बावजूद खाने में स्वादिष्ट होता है। अगर इसकी एक एकड़ खेत के लिए नर्सरी डालनी है तो 6 किलोग्राम बीज की आवश्यकता होती है।
नंबर चार पर आती हैं अराइज इकसठ उनतीस धान की। अराइज इकसठ उनतीस हाइब्रिड किस्म को उत्पादित करने वाली कंपनी का दावा है कि 115 दिन से 125 दिन में तैयार होने वाली दूसरे धान की किस्मों की तुलना में अराइज इकसठ उनतीस का उत्पादन 20 से 25 प्रतिशत ज्यादा है। इस किस्म में अधिक कल्लों की संख्या और 90 फीसदी बालियों में दाने भरते हैं। इस प्रजाति में पानी की कम जरूरत होती है और यह धान की किस्म सीधी बुवाई के लिए उपयुक्त है। नंबर पांच पर आती है अराइज तेज गोल्ड। अराइज गोल्ड यह वैरायटी 125 से 130 दिन में तैयार होने वाली हाइब्रिड धान है। कंपनी का कहना है कि बैक्टीरियल लीफ ब्लाइट के प्रति यह किस्म प्रतिरोधी है। इस किस्म में सूखा सहने की क्षमता है। इसके दाने लंबे, पतले और खाने में अच्छे गुणवत्ता वाले होते हैं। कंपनी का कहना है कि इस किस्म में साबुत चावल सत्तर फीसदी निकलता है।